स्नीहा का सपना था कि उसी कोई बहुत ज्यादा समझदार और स्मार्ट पढ़ा लिखा लड़का मिले लेकिन कहते हैं न जो भागय में होता है होता वही है देख मैं साफ कह रही हूँ लड़की के बाप की पास भर भर के पैसा है अरे एक बाल लड़की ने तुझे पसंद कर लिया तो समझ के पैसे की तो नदिया भर जाएंगी लेकिन फिर भी तेरी प्यास नहीं बुझेगी बेटा अरे मा प्रिज में मैंने दो बोतल पानी की रखी है और कैसे प्यास बुझेगी अरे पाचवी फैल मैं बात कर रही हूँ पैसों की प्यास की तु गवान नहीं समझेगा इस बात को बस तुझे लोगों की नौकरी करवा लो वो क्या है ना अशिश की मा वो सीधा है और जिसे तु लोगों की नौकरी बोल रही है न वाक्षिश का प्यार है अपने लोगों के लिए जिनसे वो प्यार करता है या जिनसे जुड़ा हुआ है वो अरे जमाना नहीं रहा वो अरे आज की डेट में तो ना बेटा मा का है ना ही पती पत्नी का कैसे बात करें मा चाहे दुनिया यहां की वहां क्यों नहीं हो जाए मैं आपके बिना नहीं रह सकता ना है मैं आपको कभी दोखा दे सकता हूँ अरे हाँ ठीक है ठीक है देख लड़की को पढ़ा लिखा लड़का चाहिए तो वहां चुप रहे ना जबान खोलेगा तो पता चल जाएगा कि पांच मी पास है अरे तो पढ़ा देती ना अगे माना सौतेली मा हो लेकिन दहेज की लालच तो अपने बेटे जैसी ही रख रही हो पापा ऐसा मत बोले ना मा को वो मेरी मा है मैं उनसे बहुत प्यार करता हूँ अच्छा अच्छा बेटा कुछ नहीं कहता बस तयार हो जा चलते हैं और देखते हैं कि कौन है लड़की और क्या चाती है सबी मिलकर लड़की देखने जाते हैं जहां स्नीहा आशिश को देख कर ही इंप्रस हो जाती है वाह, कितना हैंसम है, काश इससे मेरी शादी हो जाती, लिकित पता नहीं कितना पढ़ा लिखा है निहा, लड़का बहुत अच्छा है, बिचारी के माँ दूसरी है, लेकिन देख रही है न, फीरा भी इतना चमकिला नहीं होगा जितना कि ये स्निहा को समझ नहीं आता कि वो क्या करे, वो आशिष से मिलती है, उसकी सादगी, उसकी बाते उसे भाज आती है मैंने नहीं सोचा था कि इतना पढ़ा लिखा लड़का मुझे मिलेगा, मैं शादी का निकली ते यार हूँ और फिर स्निहा और आशिष की शादी हो जाती है, शादी के बाद सासुमा कहती है अरे बेटा वो तेरे जेवर मुझे दे दे, मैं समभाल कर रख दूँगी स्निहा जो के खुद भी एक समझदार लड़की थी, नहीं नहीं, मैं अपने जेवर नहीं दूँगी उसके लिए तो मैंने पहले ही लॉकर खुलवा लिया था माजी ये मेरी कुछ आर्टिफिशल जूलरी है, इसे रख लीजी वैसे मेरी अलमारी में जगा नहीं है ना सास बेचारी, नहीं नहीं बहु से क्या उलचती सुनिये जी, मैंने आपके लिए खाना और नाश्ता बना दिया है ओफिस कड़ जाना है? कान से ओफिस में या? मैं तो घर का सारा काम करता हूँ हाँ? क्या भात कर रहे हैं? इतना पढ़ लिखकर आप घर का काम क्यों करते हैं? कितना पढ़ लिकर? मैंने तो सिर्फ पाँचवी तक पढ़ाई किया तब ही वहाँ सास आ जाती है अरे पाँचवी तक भी पढ़ी लिया तो समझो मेरी क्रिपासे वरना तो जो इसके लक्षन थे ना? क्या बताना? अच्छा आशिश जरा बाहर जा और भाग कर तूट पेस्ट लिकरा सुपह से मंजन नहीं किया और हाँ फिर जाकर दुकान की सफाई कर देना तेरा छोटा भाई दुकान पर जाने को तयार हो रहा है सनीहा ये सब सुनकर हैरान रह जाती है वो सोचती है कि आखिर उससे क्या गलती होगी जो उसकी साथ ऐसा हुआ आशिश सनीहा के पास जाता है सुनो तुमको तो मैंने पहली मुलाकात में ही बताया था कि सनीहा आशिश की बात ही नहीं सुनना चाती है वो जूर से चिलाती है चुप रहो बिल्कुल गवार कही के कितना बड़ा दोगा हो गया तेरी साथ अब मैं इस गर में नहीं रह सकती प्लीज ऐसी बात मत करो मेरी पत्नी हो तुम जैसे बोलोगी मैं वैसा करूँगा मैं कोशिश करूँगा बाहर जाकर कोई काम ढूण लूँ पर प्लीज मा जाओ चुप रहो गवार कही के मैं तुम्हारे जैसे के बीवी होई नहीं सकती आशिश स्निहा को लाग समझाने की कोशिश करता है लेकिन वो अपने माई के चली जाती है मा चली है ना स्निहा को मना कर लेकर आते है अरे जाओ मनाने जाए मेरी जूती इतना घमन जैसे कलेक्टर हो कहीं की महारानी अरे मैं तो तुझे कहूंगी कि तू भी बुल जा हमने नहीं भगा रहा खुदी तो गई है मा वो बीवी है मेरी मैं प्यार करता हूँ उससे मैं जा रहा हूँ जली ने वहीं स्निहा की घर पर मा वो तो कुछ कामी नहीं करता घर का नौकर है पाँचवी पास मैं नहीं रह सकती ऐसे आदमी की साथ मा बेटा वो लड़का बहुत अच्छा है उसकी तारीफ मैंने हर किसी से सुनी है तीरा पती ही है अब तक एक गलत मा के साथ रह रहा था तू सवा रही की तो सबर जाएगा तब ही वहाँ आशिश आ जाता है मुझे माफ कर दो स्निहा पर प्लीज मुझे छोड़ कर मत जाओ मेरी मा के जाने के बाद मुझे तुम ही से सारी उम्मीद है तुम जैसा कहोगी मैं करूँगा पर प्लीज मेरे साथ रहो सब के समझाने बुझाने के बाद स्निहा आशिश के साथ घर आ जाती है आ गई महारानी अब आई हो और सचाई भी पता चल गई है तो थोड़ा तमीज से पति के साथ घर दे रसोई संभाल और हम सब की सेवा कर देखो मैं अब इस घर में बटवारा चाती हूं जो मेरे पति का हिस्सा है वो उसे मिले और वो आज से कोई काम नहीं करेंगे हिस्सा लेलो लेलो लेकिन कमाओगे क्या खाओगे क्या धूल मिट्टी अरे तेरा पति किसी काम का नहीं है वो तो मेरा बेटा कमा रहा है तो दो रोटी मिल जाती है इसे तभी वहां सनीहा किस सुरा जाती है मैंने एक बंद फैक्टरी को पहले ही आशिश के नाम कर दिया है और घर के दो तल्ले में एक तल्ला लेलो मैं तो आशिश के पास रहूँगा वकिल थोड़ी दिर में आता ही होगा अरे जाओ जाओ दो दिन मैं भूख से तड़प कर सब वापस आ जाओगे बड़ी आई बहु बेटे वाली फिर क्या था सनीहा आशिश के साथ मिलकर बंद फैक्टरी को खोलती है और मन लगा कर काम करती है दोनों की मैनत रंग लाती है और आशिश अपनी मैनत से एक सफल बिजनिसमें बन जाता है लेकिन एक दिन अरे बहु बेटा आशिश मुझे माफ कर दो मैं भी अब तुम लोगों के साथ रहना चाहती हूँ इस कमबक्त ने तो दुकान का बेडा गर कर दिया वो तो आशिश था जो सारा दुकान का काम संभालता था बेटा हमारे पास तो खाने को भी नहीं बचा माजी इसे कर्म के फल कहते हैं खेर खाना है तो आपको और आपकी बेटे को काम करना पड़ेगा समझी ये बगवान अब ये दिन आ गए हैं कि बहु के साथ रहने के लिए मुझे काम करना पड़ेगा बेटा आशिश तु ही समझाना अपनी बीवी को पता है ना मैंने तुझे कितने प्यार से पाला है हाँ मा वो तो ऐसी ही बोल रही आपको अरे घर में काम काज के लिए बहुत सारे नोकर चाकर है आप आराम से रहिए मा स्निया आशिश का अच्छा और सरल सच्चा व्यवार देखकर मनी मन सूचती है मेरा पती गवार ही सही लेकिन दुनिया का सबसे अच्छा इंसान है